हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Stock Market University के एक स्पेशल वीडियो में, जहां पर मैं आपसे शेयर करूंगा मेरी one of the favourite Nifty बीस की सीक्रेट स्ट्रेटजी। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, आप देखेंगे आपको मज़ा आ जाएगा। ऐसी ना ही आपने कभी देखी होगी, ना ही कभी सुनी होगी, ना ही एक्सपेक्टेशन भी रखी होगी। मैं ये भी आपको बता दूं, जिस एक्सपेक्टेशन से आप यहाँ पे आए हैं वीडियो देखने, उससे भी डबल मैं आपको यहाँ पे डिलीवर करने वाला हूँ, तो इसको ध्यान से देखिएगा, है ना सर। तो जो लोग सैलरीड पर्सन है, जिनको टाइम नहीं है मार्केट को देखने का, जिनको मार्केट में इन्वेस्ट करना है, जिनको म्यूचुअल फंड से ज़्यादा रिटर्न चाहिए, अच्छे दाम पे चाहिए, वो सभी लोग ये स्ट्रेटेजी आराम से डिप्लॉय कर सकते हैं। थोड़ी देर में आपको पहले nifty bees के बारे में ओवरव्यू दे दूं जिन लोगों को नहीं पता है, बाद में हम आते हैं स्ट्रेटेजी के ऊपर, ठीक है सर। तो एक चीज़ समझिए, निफ्टी निफ्टी क्या है? निफ्टी फिफ्टी। निफ्टी फिफ्टी अल्टीमेटली बना हुआ है, एक इंडेक्स है जो बना हुआ है इंडिया के जो भी लिस्टेड स्टॉक्स है उसके टॉप फिफ्टी स्टॉक। कौन से टॉप फिफ्टी? जिसके अंदर रिलायंस आ गया, जिसके अंदर एयरटेल आ गया, जिसके अंदर टीसीएस आ गया, टाटा मोटर आ गया, जिसके अंदर एचडीएफसी बैंक आ गया और मैनी मोर, एसबीआई आ गया। यानी कि जो भी दिग्गज कंपनियां हैं बड़ी बड़ी, जो भी आप नाम सुने हैं, ये सारी उसके अंदर यानी कि टॉप फिफ्टी के अंदर आ गई। उससे बना हुआ एक इंडेक्स है, ठीक है सर। अगर हम इसके अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो हमारा रिस्क ऑलमोस्ट नील हो जाता है। उसका रीजन आपको कुछ समझाता हूं। हम इंडिविजुअल स्टॉक में अगर लेंगे, आपने अभी देखा भी होगा अदानी स्टॉक्स में कैसा भोकाल आ गया, पच्चीस पच्चीस तीस तीस परसेंट एक दिन में गिर रहे हैं। लेकिन कभी भी इंडेक्स एक दिन में इतना नहीं गिरता। मैं आपको अभी टेस्ट करके दिखाऊंगा कि कितना बढ़िया चीज़ है ये। तो आपको पहली बात है, रिस्क ऑलमोस्ट जीरो हो गया। आप इंडिविजुअल स्टॉक लेंगे तो वो जीरो हो सकता है, लेकिन इंडेक्स कभी जीरो नहीं होगा। इंडेक्स जीरो होगा मतलब पूरी इकोनॉमी ठप हो गई, सारी कंपनियां, ये जो कंपनियां हैं सारी बंद हो गई, क्लोज हो गई, तभी जो है वो इंडेक्स जीरो होगा, वरना तो वो होगा नहीं। अभी क्या हो सकता है, आप बोलेंगे उसके अंदर कोई कंपनी फ्रॉड कर दी तो ये जो निफ्टी फिफ्टी है उसका जो रीबैलेंसिंग है वो कंटिन्यूसली होता रहता है। यानी कि मान लीजिए पचासवें नंबर की कोई कंपनी है टॉप फिफ्टी में, पचासवें नंबर की, और इक्यानवे नंबर भी है, ये फिफ्टी वन वाली तो इसमें आएगी नहीं, इंक्लूड होगी नहीं। अब मान लीजिए ये कोई येस बैंक है, इसने फ्रॉड किया, इसका मार्केट कैप नीचे आ गया और इसका मार्केट कैप ऊपर आ गया, तो ये सीधी इस फिफ्टी में से निकल जाएगी और ये ऐड हो जाएगी। यानी कचरा जो भी है वो सारा निकलता जाएगा। जितने भी आप मार्केट में बड़े बड़े क्रैश देखे हुए हैं स्टॉक्स के अंदर, जो स्टॉक निफ्टी के अंदर थे वो सारे निकलते गए, अच्छे अच्छे स्टॉक आते गए। इसीलिए हमारे यहाँ पे रिस्क एपेटाइट कम हो फिर भी हमारे लिए बेस्ट इन्वेस्टमेंट बन सकता है निफ्टी के अंदर। अब आप पूछेंगे कि निफ्टी को ट्रेड करने के दो तरीके हैं, मैं आपको समझाता हूँ आराम से। अगर आपको निफ्टी फिफ्टी ट्रेड करना है तो उसके दो तरीके हैं, या तो आप फ्यूचर लीजिए या तो आप उसके ऑप्शन लीजिए। फ्यूचर में दिक्कत कोई नहीं है, दिक्कत यह है कि यहाँ पे आपको फिक्स अमाउंट बाय करनी पड़ेगी, लॉट बाय करना पड़ेगा जो 1.5 लाख जितना होता है, और वो मैक्स टू मैक्स तीन मंथ में एक्सपायर हो जाएगा।
तो क्या हमको एम टू एम देना पड़ता है। अगर किसी के पास वन लाख है, किसी के पास टेन थाउजेंड है, किसी को एवरी मंथ फाइव के इस निफ्टी के अंदर इन्वेस्ट करना तो कैसे कर पाए? ऑप्शन की बात करें, रिस्क अनलिमिटेड है, जो बायर है उनके लिए भी, क्योंकि वो बाय करना छोड़ेगा नहीं और मार्केट उसको मारना तोड़ेगा नहीं, मार्केट तोड़ता रहेगा, उसको खाली कर देगा पूरा, यानी कि इसका भी रिस्क बहुत ज़्यादा है। तो जिनको निवेश करना है वो कैसे करें, तो उसके लिए बनाई गई है दो चीज़ें, दो चीज़ें। एक है इंडेक्स फंड, इंडेक्स फंड और दूसरा है nifty bees. अभी इंडेक्स फंड अल्टीमेटली क्या है? Mutual fund. म्यूचुअल फंड का एक आता है इंडेक्स फंड, यानी कि वो सीधा सीधा जो निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स है उसको ही बाय करता है और कुछ नहीं करता। मान लीजिए निफ्टी में से एक निकल गया, दूसरा ऐड हो गया, ये क्या करेंगे अपने पोर्टफोलियो में से एक को जो निकला उसको निकाल देंगे, जो आया उसको ऐड कर देंगे सेम क्वांटिटी में सेम लेवल पे, जो रेशियो उसका निफ्टी में चलता है उस हिसाब से, उसकी वेटेज के हिसाब से, सिंपल उसको ही फॉलो करता है। और निफ्टी भी ये, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन थ्रू ब्रोकर या फिर डायरेक्ट आप म्यूचुअल फंड बाय कर सकते हैं, तो आपको म्यूचुअल फंड का रास्ता मिलेगा। nifty bees क्या है कि एक तरह से स्टॉक की तरह यहाँ पे बिहेव करता है। मान लीजिए आप क्या नॉर्मली आप मान लीजिए इन्वेस्टिंग करते हैं या फिर आपको थोड़ा बहुत भी जानकारी है, आपको रिलायंस है, H D F C bank है, कुछ भी बाय करना हो, आप सिंपली क्या करते हैं अपने डीमेट अकाउंट में जाते हैं। जिनके पास डीमेट अकाउंट नहीं है तो सारे डीमेट अकाउंट जो अच्छे अच्छे हैं उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, आप अकाउंट खुलवा लीजिएगा, होना ही चाहिए। डीमेट अकाउंट में जाएंगे, उसमें आप क्या करेंगे, बाय कर लेंगे अपने ब्रोकर के थ्रू, कोई भी स्टॉक बाय कर सकते हैं जो भी चाहे प्राइस आप चाहे उस पर। लेकिन म्यूचुअल फंड में तो आपको म्यूचुअल फंड में देना है पैसा, सिंपल, आपको ये सारी झंझट नहीं है। लेकिन मैं आपको समझाऊंगा कि ये झंझट क्यों अच्छी है। तो nifty bees भी एक तरह का यहाँ पे स्टॉक की तरह बिहेव करता है कि आप उसको भी स्टॉक की तरह बाय और सेल कर सकते हो, जब चाहे बाय कर लिया, जब चाहे सेल कर दिया। स्टॉक की प्राइस की तरह ही ये बिहेव करता है। मान लीजिए वन नाइन्टी सेवन है, वन ट्वेंटी है, स्टॉक की प्राइस की तरह ही ये बिहेव करता है। ठीक है सर। तो आप पूछेंगे कि nifty bees एक ईटीएफ है, यानी कि वो भी एक तरह का म्यूचुअल फंड है जो एक्सचेंज के अंदर एनएसई एंड बीएसई के अंदर ट्रेड होता है। तो आप बोलेंगे कि अगर दोनों सेम है, इंडेक्स फंड जो हमने म्यूचुअल फंड बात करी और ये हमारा है nifty bees, दोनों सेम ही सेम काम करते हैं, same percentage of return deliver करते हैं, तो हमको क्यों nifty bees में जाना चाहिए? खामखा डीमेट के अंदर जाओ बाय करो, इससे अच्छा है मैं मंथली एसआईपी स्टार्ट कर दूं, इंडेक्स फंड के अंदर अपने हिसाब से पैसा कटता रहेगा। यहाँ पे एक कैच है, एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं कि मान लीजिए एक दिन निफ्टी सुबह सुबह पांच परसेंट किसी न्यूज के कारण गिर गया और तब मार्केट की प्राइस चल रही थी एक सौ सत्तर रुपए मान लीजिए। अभी यहाँ पे पर्सन ए है, यहाँ पे पर्सन बी है। पर्सन ए को दिखा कि अच्छा मौका है, मैं कर लेता हूं इसमें एक लाख का निवेश, अच्छा खासा निफ्टी फाइव परसेंट डाउन मिल रहा है। सेम टू सेम दूसरा पर्सन है, वो बोलता है कि मैं nifty bees बाय कर लेता हूं वन लाख रुपीस की, दोनों ने सेम किया। तो इसमें डिफरेंस क्या है कि मान लीजिए जिस दिन निफ्टी गिरा था उसी दिन मार्केट पूरा रिकवर कर गया, जो 170 का प्राइस था वो आ गया मान लीजिए 195। एग्जाम्पल समझिए, पूरी कैलकुलेशन नहीं करनी, 195 आ गया, ठीक है। तो मुझे जज मत कीजिएगा, इनको मैथ नहीं आती, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ कि 195 वापस आ गया क्लोजिंग तक। मार्केट की क्लोजिंग यहाँ पे जीरो जीरो हुई, ये जो माइनस था फाइव परसेंट वो बादशाह रिकवर कर गया, वो वापस रिकवर कर गया। तो क्या होगा, तो यहाँ पे जो वन लाख सेकंड परसेंट इन्वेस्ट किए थे वो तो माइनस पाँच पे किए थे, यानी कि उसको सेम डे पे ही प्लस फाइव परसेंट का रिटर्न मिल गया, क्योंकि उसने बाय किया था वन सेवेंटी के प्राइस पे, आपने भी वन सेवेंटी के प्राइस के टाइम पे इन्वेस्ट किया था इंडेक्स के अंदर, म्यूचुअल फंड के अंदर, इंडेक्स म्यूचुअल फंड के अंदर, लेकिन आपकी जो बाइंग प्राइस आएगी वो आएगी 195। अरे बाप रे, ये कैसे? क्योंकि म्यूचुअल फंड में क्या है कि आता है जो यूनिट आता है, ठीक है सर, तो म्यूचुअल फंड का यूनिट क्या एक्यूट होता है डे आफ्टर, यानी कि मार्केट बंद होने के बाद कि मार्केट के क्लोजिंग प्राइस जो है उसके टाइम पे ही आपका पैसा यहाँ पे इन्वेस्ट होगा, उसी की प्राइस पे आपका होगा। ये तो चीज अलग है कि आप कभी भी बाय करें, सुबह बाय करें, दोपहर को बाय करें, मार्केट के तीन बजे के बाद, साढ़े तीन बजे के बाद जो प्राइस होगी उसी प्राइस पे आपका बाइंग कहलाएगा। यानी कि सेम टाइम पे आपने बाय किया, इसने बाय किया, लेकिन ये प्लस फाइव पे आ गया और आप आ गए जीरो जीरो, क्योंकि आपने बाय किया वन नाइनटी फाइव पे। अब देखिए परसेंटेज का डिफरेंस कितना आएगा पांच साल के बाद, ये पांच परसेंट का डिफरेंस कितना आएगा देख लीजिए। वन परसेंट भी गिनेंगे तो लाखों का डिफरेंस आ जाता है अगर आप कंटिन्यूसली डाल रहे हैं तो। तो इसीलिए निफ्टी बीस ज़्यादा प्रेफरेबल कि आपको जब चाहे जिस टाइम पे चाहे वहाँ पे आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये तो हो गई निफ्टी निफ्टी बीस की बात कि निफ्टी बीस क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट और क्यों ज़्यादा अच्छी है। अब बात करते हैं उसका सेटअप। देखिए आपको सिंपली इन्वेस्टिंग करना है, एस आई पी कीजिए, चाहे आप टाइम टू टाइम इन्वेस्ट कीजिए। आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, जिनको टेक्निकल पसंद है उसको निफ्टी फिफ्टी आपको खोल लेना है, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी के हिसाब से चलता है वो। आपको लगाना है मंथली चार्ट, कौन सा लगाना है, मंथली चार्ट, और कुछ नहीं करना है। यहाँ पे आप थोड़ी बहुत जो जानते हैं एवरेज, आपको दो तरह की एवरेज लगानी है, दो तरह की एवरेज, और वो लगाएंगे आप E M A, exponential moving average. दो एवरेज लगाएंगे, कौन से कौन से लगाएंगे, एक लगाएंगे ट्वेंटी और एक लगाएंगे फिफ्टी, लेकिन उन दोनों में डिफरेंस है। जो आप ट्वेंटी की यूज करेंगे वो आप करेंगे सोर्स के अंदर जाएंगे हाई क्लोज डिवाइड बाय टू, जो फिफ्टी की करेंगे वो करेंगे high close low divide by two. Source आपको क्या मिलेगा, ये मान लीजिए यहाँ पे आ गया, ये मैं मैं सेटिंग में जाऊंगा, इनपुट के अंदर देखिए लेंथ मैंने डाला है ट्वेंटी, कि मुझे ट्वेंटी पीरियड का चाहिए। सोर्स मैंने डाला है high low divide by two, sorry high low था उसमें, हाई लो डिवाइड बाय टू, ये हो गया ट्वेंटी का, और ये है दूसरा फिफ्टी का, high low close divide by three. Simple, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अगर किसी को नहीं पता चल रहा तो मुझे कमेंट करके बताएगा, मैं इसमें और डिटेल आपको दूंगा। बहुत सिंपल है। अब आपको सिंपली क्या करना है, मार्केट जब भी ये ट्वेंटी ई एम ए या फिर फिफ्टी ई एम ए के पास आता है, आपको सिंपल क्या करना है, ये जोन आपका बाइंग जोन है, सिंपल 20 से लेके 50 तक का आपका बाइंग जोन है। यहाँ पे धाबा बोल दीजिए, कुछ नहीं करना है जिंदगी में। आपको मैं दिखाता हूँ हिस्ट्री, सिंपल क्या करना, धाबा बोल देना है। अभी देखिए मार्केट आपको कितने मौके देती है वो देख लीजिए। ये मान लीजिए मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ 2009 से, यहाँ पे देखिए इतना मार्केट चला, यहाँ मौका मिला, थोड़ा यहाँ मौका मिला, फिर मार्केट चलते गई, मार्केट हमेशा ऊपर जाती रही। देखिए हर बार आपको मौका मौका दे के जा रही है। देखिए देखिए ये आई, ये आई, कितने भी ऊपर से आपको मौका मिल जाएगा। देखिए कितने मस्त प्राइस पे मिल रहा है। देखिए वापस आई, आपको मौका देने के बाद ही ऊपर जाएगी। देखिए ये कोरोना वाला क्रैश, देखिए उससे पहले मौका मिला था, कोरोना में मौका मिला था, देखिए यहाँ मौका मिला था, और यहाँ पिछली बार यहाँ मौका मिला। मार्केट हमेशा ऊपर ही जाएगी, याद रखिए, इंसान हो या मार्केट, जाना ऊपर ही है। हमको लो पे बाय करना है, इससे बढ़िया लो कोई नहीं होगा। देखिए हर बार यहाँ पे आती है बाउंस करती है, यहाँ पे आती है बाउंस करती है। अब आपको इन्वेस्ट करना कैसे है ये मैं आपको सिस्टमेटिक समझाता हूँ। आप मान लीजिए मंथली टेन थाउजेंड रुपीज SIP करना चाहते हैं। आपको सिंपल क्या करना है, अपने डीमेट अकाउंट पे एवरी थर्टी को ये दस हजार रुपया डीमेट अकाउंट के अंदर फंड में डाल देने हैं, उससे कुछ खरीदना नहीं है, फंड में डाल देने हैं। मान लीजिए दस महीने हो गए, टेन मंथ हो गए, यहाँ पे वन लाख जमा हो गए। आपको मौका अभी तक नहीं मिला बाय करने का, लेकिन जब भी मार्केट आएगी यहाँ पे आपको यहाँ पे सेवेंटी परसेंट जो भी कैपिटल आपका अवेलेबल है उसका बाय कर लेना है यहाँ पे ही, ये पहली वाली पे ही। और जब दूसरी वाली पे फिफ्टी पे आएगी तो रेस्ट थर्टी परसेंट का बाय करना है, और कुछ नहीं करना है। हर महीने पैसा ऐड करना है फंड के अंदर, उसका उपयोग करना है सिर्फ बाइंग जोन पे। जितना फंड अवेलेबल होगा उस दिन, कि मान लीजिए दो महीने हो गए, दो महीने के बाद ट्वेंटी के आपका अवेलेबल था तभी मार्केट ने मौका दे दिया, तो सेवेंटी परसेंट फंड आपका वहां पे चला जाएगा सीधा nifty bees बाय करने में, और बाकी का थर्टी परसेंट बचा रहेगा कि अगर ये नीचे और आता है तो आप और ऐड कर पाओ। कुछ नहीं है और सिंपल और सिंपल। आपको मैं देख, ये तो आप बोलेंगे निफ्टी का चार्ट है, निफ्टी भी कैसे ढूंढते हैं। मान लीजिए सिंपल आपको लिखना है nifty bees, ये देखिए पहला आगे आपको यही करना है, निप्पॉन इंडिया ईटीएफ nifty bees. देखिए सेम टू सेम निफ्टी जैसा चार्ट है। देखिए ये कभी जीरो नहीं होगा सर। देखिए यहाँ पे था छत्तीस रुपए, इसने हाई लगाया दो सौ सत्रह रुपए, ये कभी नहीं आएगा। और आपको हर बार मौका देता है, देखिए जब भी आएगा बाय करना है। सर ये चीजें लोग पचास पचास हजार के वेबिनार में सिखाते हैं, मैं आपको फ्री में दे रहा हूँ, वैल्यू कीजिएगा। कई लोग तो सिखाते भी नहीं है, कई लोग तो इसको ऐसी राज है ये बताते भी नहीं है, जिनके पास हो उनके पास। जो लोग सीख गए मार्केट में अनुभव कर करके, बहुत सारे लोगों के पास होगा, बहुत सारे के पास नहीं होगा, होगा वो देते भी नहीं है। देखिए इतनी पावरफुल चीज़ है। देखिए मार्केट का बॉटम बता देती है सर ये। देखिए कुछ नहीं है और करना आपको ज़िंदगी में, करिए इन्वेस्ट आराम से। आपको सर ये इस तरह के इन्वेस्टमेंट में आपको आगे जाके देखेंगे पंद्रह बीस साल के बाद म्यूचुअल फंड से लेके इंडेक्स तक को आप बीट कर देंगे कि अब लो पे बाय कर रहे हैं। मान लीजिए आपको एक चीज़ समझाता हूँ कि मान लीजिए इंडेक्स पंद्रह परसेंट रिटर्न देती है ईयरली, तो जनवरी से लेके दिसंबर तक क्या वो धीरे धीरे बढ़ती जाएगी पंद्रह परसेंट के हिसाब से? नहीं, वो शायद पाँच पे नीचे जाएगी, फिर पच्चीस ऊपर जाएगी, फिर पाँच नीचे आएगी, इस तरह से मार्केट जाता है। तो आप जब भी नीचे आ रहे हैं तब बाय कर रहे हैं। मान लीजिए इस साल मार्केट ने पंद्रह परसेंट रिटर्न देना है, जनवरी में मार्केट पाँच परसेंट नीचे आ गई, आपका जोन आ गया, मान लीजिए आपने बाय कर लिया वन लाख रुपीज़ का, और फिर मार्केट ने पंद्रह परसेंट रिटर्न ऊपर की ओर दिए, यानी कि आपके तो माइनस फाइव पे आ गए थे और मार्केट ऊपर गई, तो आप मार्केट ने दिए पंद्रह परसेंट ऊपर की ओर, आपके हो गए बीस परसेंट।
बात तो सही है।
ये खेल है, आपने देखा हर बार हो रहा है।
<laughs> दौड़ना तो।
आराम से जब जी भर जाए निकाल दीजिएगा, आराम से कीजिएगा। मंथली चार्ट है, आपको महीने में एक बार देखना है। आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे, आपको पता चल जाएगा कि अगले महीने मुझे कहाँ पे नजर रखनी है। एवरी डे आइए, रात को देखिए, कुछ नहीं करना है जिंदगी में, और इसको फॉलो कीजिए। आई होप आपको ये पसंद आया होगा। वीडियो को शेयर जरूर कीजिए सारे लोगों के साथ, तो जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसको पता चले और उसके अंदर निवेश कर पाए, और जो मार्केट का डर फंसा हुआ है सब में वो निकल जाए। सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट करते रहिए। धन्यवाद।